नमस्कार, मैं doctor Mrugesh Vaishnav, director Samvedna happiness hospital Ahmedabad. आज आपके साथ Agoraphobia यानी जनातंक, भीड़ भाड़ वाली जगह, थिएटर, मार्केट प्लेस, बंद जगह और खुली जगह पर जाने के डर के बारे में बात करूंगा। मैं आपको पांच सवाल करूंगा। क्या आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट, सार्वजनिक परिवहन यानी बस, ट्रेन, एयरप्लेन या तो मेट्रो में जाने से डर लगता है, या तो जाने के ख्याल से आप बेचैनी या घबराहट अनुभव करते हैं, तनाव में आ जाते हैं? क्या आप खुली जगह जैसे मार्केट प्लेस, खुले मैदान, बाग बगीचे या तो फिर पार्किंग प्लेसेस में जाने से डरते हैं? क्या आप बंद जगह जैसे सिनेमाहॉल, मॉल, मल्टीप्लेक्स, थिएटर में जाने से डरते हैं? आपको ऐसा लगता है कि यहाँ जाने से कुछ हो जाएगा? क्या आप लाइन में खड़े रहने से या तो बहुत ही भीड़भाड़ हो ऐसी जगह पे होने से डरते हैं? क्या आप घर से अकेले बाहर नहीं जा सकते, या तो आपको बाहर जाना हो तो आप किसी के साथ जाना पसंद करते हैं, इसे हम phobic companion कहते हैं। तो क्या आप phobic companion के साथ जाना पसंद करते हैं? मेरे पांच प्रश्न में से किसी दो के जवाब अगर हाँ है और यह आपकी मनोस्थिति छः महीने से ज़्यादा पीरियड तक है तो आप Agoraphobia से पीड़ित है। देखिए, Agoraphobia यानी जनातंक एक मनोविकार, चिंता मनोविकार है, यह एंजाइटी डिसऑर्डर है। हमारे देश में 18 से 60 साल की उम्र की व्यक्तियों में से प्रतिवर्ष 10 लाख लोग इस बीमारी के शिकार होते हैं, जिसमें लड़कियां और स्त्रियों की संख्या ज़्यादातर होती है। ऐसे तो किसी चीज़ या किसी स्थान या किसी परिस्थिति से डर लगना ये तो एक आम बात है, लेकिन Agoraphobia के मरीज को किसी विशेष स्थान पर जाने से या तो जाने के सिर्फ विचार मात्र से चिंता तनाव हो जाता है।
इनको एंजाइटी डिसऑर्डर के सिंड्रोम्स होते हैं या तो उनको Panic Disorder के सिम्टम्स होते हैं, जैसे दिल की धड़कनें बढ़ गई, हाथ पांव में पसीना हो गया, सांस लेने में तकलीफ हो गई, गले में चोकिंग सेंसेशन हो गया, जी मचलने लगा, चक्कर आने लगे। ऐसी तकलीफें इन्हें इसलिए होती है क्योंकि ऐसी परिस्थितियों में ये लोग अपने आप को असहाय, शर्मिंदा, भयभीत और फंसा हुआ महसूस करते हैं। ऐसी परिस्थिति में ये लोग ऐसा सोचते हैं कि इस परिस्थिति से बच के निकलना मुश्किल है। ऐसी परिस्थिति में कुछ बुरा उनके साथ ज़रूर होने वाला है, कुछ अनहोनी भी उनके साथ हो सकती है और ये परिस्थिति ऐसी है जहां किसी की भी कोई तरह की मदद नहीं मिल पाएगी। उतना ही नहीं, इसमें अगर वो फंस गए तो बुरी तरह से फंस गए, यहाँ से इनको कोई बचाकर बाहर नहीं निकाल सकता। अब वास्तव में ये बातें इतनी डेंजरस नहीं होती, कोई भयजनक चीज़ नहीं होती, ये स्थान भी भयजनक नहीं होता, लेकिन Agoraphobia के मरीज का भय और चिंता तीव्रतम इस परिस्थिति में हो जाता है। Agoraphobia के एक तिहाई मरीज ऐसे हैं जो अपने घर से कभी बाहर निकले नहीं हैं। उन्हें अपने रोजाना कार्यकलाप के लिए किसी और पर निर्भर रहना पड़ता है। इन लोगों को डॉक्टर के पास ले जाना बहुत ही मुश्किल या तो कई बार असंभव काम हो जाता है। Agoraphobia 50% केसेस में Panic Disorder के साथ होता है और 50% केसेस में सिर्फ agoraphobia होता है, Panic Disorder नहीं होता है। देखिए, Agoraphobia के कोजेस को देखा जाए तो अनुवांशिकता 60% लोगों के एगा-, agoraphobia के लिए जिम्मेदार है। इसके अलावा संवेदनशील और चिंतातुर व्यक्तित्व, बचपन में माता-पिता से दूरी या माता-पिता का अवसान या जीवन के घटनाक्रम में तनावपूर्ण प्रसंग का होना, ये सारी बातें Agoraphobia के लिए जिम्मेदार हो सकती है। Agoraphobia के मरीज ऐसा है कि वो समाज से कट ऑफ हो जाते हैं, वो अपनी नौकरी में आगे नहीं बढ़ सकते हैं। उतना ही नहीं, वो एक अपाहिज जैसे हो जाते हैं। अब एक खुशखबरी ये है कि जो लोग महीनों से या सालों से घर से बाहर ही नहीं निकले हैं, इनको घर से बाहर निकाले ऐसी दवाई लभ्य है। जो लोग किसी को साथ लिए बिना यानी phobic companion के बिना बाहर नहीं जा सकते, वे लोग भी अकेले बाहर जा सके ऐसी दवाई लभ्य है। मैंने देखा है कि कई लोग शुरू शुरू में किसी को लेके हॉस्पिटल मुझे दिखाने के लिए आते हैं, दो तीन विजिट्स के बाद वो अकेले आते हैं और कुछ महीनों के बाद वे आना छोड़ देते हैं क्योंकि वे अच्छे हो जाते हैं, यानी Agoraphobia बीमारी अच्छी हो सकती है। दवाइयों के अलावा कुछ बिहेवियर थेरापी जैसे फ्लडिंग है, प्रोग्रेसिव रिलैक्सेशन या डिसेंसिटाइजेशन है और इसके अलावा विजुअल इमेजरीज है, ये भी उपयोगी साबित हो सकती है। तो Agoraphobia के लिए आज इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, आप अपना ख्याल रखें।